हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू रेलवे जर्नी यूट्यूब चैनल और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि लोकडाउन जो फाइव है वो तीस जून तक बढ़ा दिया है लेकिन ये शिरफ कंटेंडमेंट जोन में बढ़ाया गया है लोकडाउन लेकिन अभी एक रहत वरी खु पूलने लगा ये बहुत ही बड़ी खुशकबरी के दोस्तों जिसमें पहले फेज आठ जून से स्टार्ट होगा ये एक महिने का फेज होगा जिसमें दार्मिक्स तल इबादत की जंगा होटल रेस्टोरेंट और हॉस्पिटलिटी से जुड़ी सर्विसीज सोपिंग मोल् इसके लिए स्टेंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी करता था कि इन जंग पर सोशल डिस्टेंग्सिंग का पालन होता रहे और दूसरा फेज में सकूल कोलेज पर जुलाई में फैसला लिया जाएगा स्कूल कोलेज एजूकेशन ट्रेनिंग और स्कोचिंग इंस्ट जो जिचें खुली जाएंगी उनमें हैं इन्टरनेशनल फ्लाइट चलो हो जाएंगी और एक मेत्रो जो हाँआ вो सभी मेट्रो चलो हो जाएंगी सिनि माहल्द जिम और ये टाइं Lewis से अकिन्ड फेज जुलाई 8 जुलाई से स्टार्ट होगा दोस्तों सिनिमा ओल जिम औड कि जमावड़े स्टार्ट हो जाएंगे दोस्तों कंटेंडमेंट जोन में अभी 30 जून तक लोकडान रहेगा क्योंकि वहां पे ज्यादा केस बढ़ रहे हैं तो वहां पे रोकताम करना बहुत जूरी है वहां पे अभी जो फिलाल जो भी गाइडलाइन जारी है वही जा ज़र य SS में तो इन यह अभी आट जन से इसकी शुरुवात हो चुकित है और थीति फेज में यह लोकडावन खुलेगा दोस्तों कि तो यह थी दोस्तों एक लोकडाउन सेजुड़ी को डान फाइव एवं से जुड़ी कबर। और आगे और देखेंगे एक गर्यामंत्रा जो भी गाइड लाइन आई है उसमें इन्होंने किस तरह से यह है एमएचे का गाइड लाइन का ओर जो लोगडाउन फाइव का है आप देख सकते हैं दोस्तों इसे ही में बताया गया है और याज स्याम को ही जारी किया गया इसमें लोगडाउन कैसे खुला जाएगा उसकी पूरी जानकारी दी गई है इसमें फेज वन में आर्ट जून से स्टार्ट रिलिजिस पलेस ओटल्स रेस्टोरेंट सोपिंग मॉल ये खुले जाएंगे मिनिस्ट्री ओफ एल्थ ये खुल अफेर और इन में सोसल डिस्टेंसिंग का पालन करना बहुत ही जूरी है दोस्तों और सेकिंड फेज में भी और रियायत जी जाएंगी जो कि 8 जुलाई से है और उसके बाद आठ अगस से तीसरा फेज चालू होगा और उसके बाद कोई फेज नहीं है उसके बाद देश से लोगडाउन लगबग खतम हो जाएगा तो ये थी दोस्तों आज की एक बहुत ही मैतपून अपडेट क्योंकि सभी लोग यही जानना चाहते थे कि लोगडाउन 5 कैसा होगा तो ये थी दोस्तों एक चोटी से अपडेट न्यूज और रेलवे से जोड़ी जनकाई के लिए चैनल से बने रही है दोस्तों धन्यवाद